Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to PSEB Tuition Point. Students, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class eight science chapter number six reproduction in animals को फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। अगर आपने इसके पिछले चैप्टर्स जो हैं उनकी वीडियोस देखनी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप चैनल पर जाके भी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट हमारा इस चैप्टर है chapter number six reproduction in animals. Reproduction क्या होता है? सभी जितने भी एनिमल्स होते हैं उनके अंदर एबिलिटी होती है कि यंग वंस ऑन काइंड, मतलब अपने ही तरीके के जीव जंतु को रिप्रोड्यूस करने की, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल क्या होता है, जैसे कैट है, कैट का बेबी क्या होता है, कैट। डॉग है, वो भी अपना बेबी क्या होता है उसका भी डॉग। मतलब it means से रिप्रोडक्शन क्या होता है, अपने ही तरीके का दूसरा यंग वंस, मतलब दूसरा बेबी जो है वो उसी के जाति का होता है, उसे हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है यंग वंस प्रोड्यूस होता है वो किस मेथड से, उसमें मेल और फीमेल दोनों ही पेरेंट्स होते हैं, एक मेल होता है दूसरा फीमेल, ठीक है। प्रीवियस क्लास में आपने पढ़ा हुआ है रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स और इस क्लास में हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। तो सबसे पहले मोड ऑफ रिप्रोडक्शन देख लेते हैं। रिप्रोडक्शन कितने टाइप का होता है? टू टाइप का, asexual reproduction and sexual reproduction, ठीक। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिंगल ऑर्गेनिज्म, मतलब जो पेरेंट्स होता है वो एक होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे कि अमीबा हो गया, ईस्ट हो गया, हाइड्रा हो गया, ये फॉर एग्जांपल है। जैसे कि आप देखो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, इसको बाइनरी फिजन बोलते हैं, ठीक है। क्या है ये? बाइनरी फिजन इन अमीबा, ये अमीबा है, हमने सेवन्थ में पढ़ा हुआ है ना, अमीबा की क्या होती है, इरेगुलर शेप होती है, ठीक है। तो अमीबा में क्या होता है, ये बीच में न्यूक्लियस होता है, कलर चेंज कर दो फिर आपको दिखाई देगा। तो अमीबा में क्या होता है, यहाँ पर न्यूक्लियस होता है, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस जो होता है वो क्या होता है, यहाँ पर देखो ये न्यूक्लियस होता है, ठीक है। और इसके आसपास जो है एक लिक्विड भरा होता है जिसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। अब ये हमारा पेरेंट्स अमीबा है, पेरेंट्स अमीबा का ये न्यूक्लियस जो है डिवाइड होना शुरू हो जाता है, यहाँ पर इस तरीके से ये डिवाइड होना शुरू हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे ये दोनों न्यूक्लियस अलग अलग डिवाइड हो जाते हैं और दो इंडिविजुअल मतलब दो ऑफस्प्रिंग बन जाते हैं। इसमें पेरेंट सेल जो है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बाइनरी फिजन, ठीक है। एक न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है और दो जो है ऑफ स्प्रिंग बन गए हैं, तो इसे हम बोलेंगे क्या, बाइनरी फिजन, ठीक है। मतलब न्यूक्लियस को डिवाइड करके, अब इसमें एक चीज़ याद रखो, पेरेंट सेल क्या होती है, पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है, और ये daughter cell means offspring means उनके बेबीज, दो ये बेबीज हो जाते हैं, ठीक है।
ये सारे ऑर्गेनिज्म में किसमें होता है? यूनिसेलुलर। यूनिसेलुलर मीन्स बहुत छोटे छोटे जो हमें अपनी आंखों से नहीं दिखाई देते, जिनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप का यूज़ करना पड़ता है। ये हमने चैप्टर नंबर टू में अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। For example bacteria, amoeba and paramecium, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा ये बाइनरी फिजन जो उसके बारे में लिखा हुआ, सेम वही चीज़ें जो मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे थिंक एंड आंसर ये हम बाद में ही देखते हैं। अगला बडिंग देखते हैं। बडिंग क्या होता है? मोस्टली क्या होता है, हाइड्रा हो गया, ईस्ट हो गई, ठीक है। हाइड्रा और ईस्ट सेल में होता है। किस तरीके से होता है ये मैं आपको डायग्राम में अच्छे से बताती हूँ। देखो जैसे कि हाइड्रा है, ये पेरेंट सेल है। अब इसकी बॉडी पर जो है छोटा सा एक बड, जैसे फूलों की कली होती है ना उसको बड बोलते हैं, ऐसे ही यहाँ पे बड निकलती है और इसी की बॉडी पे ये पूरी डेवलप होती है। जब डेवलप होके ये पूरा अडल्ट हो जाता है, पूरा बड़ा हाइड्रा हो जाता है, तो इस पेरेंट्स की, अपने पेरेंट्स की बॉडी से अलग हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, ये फॉर एग्जांपल ये पेरेंट था और ये उसका क्या हो जाता है, ये जो है ऑफ स्प्रिंग हो जाता है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा बडिंग में, बडिंग में जो है पेरेंट वो भी है और जो ऑफ स्प्रिंग में वो भी है, ठीक है, समझ आ गई। बडिंग का मतलब एक बड बनना, बड पूरी सी बॉडी पे जो है डेवलप होती है और बाद में इससे डिटैच हो जाती है, अलग हो जाती है, ठीक है। अब आ जाते हैं, ये तो हमारी बात हो गई असेक्सुअल Reproduction की। अब हम बातें करते हैं सेक्सुअल Reproduction. सेक्सुअल Reproduction जो है एनिमल और कई प्लांट्स में भी होते हैं। तो सेक्सुअल Reproduction के लिए दो पेरेंट्स, अभी तक हमने देखा था एक पेरेंट्स था, ठीक है। सेक्सुअल Reproduction के लिए दो पेरेंट्स, मेल और क्या होते हैं, फीमेल की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। फीमेल में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, ठीक है, वो रिप्रोडक्टिव सेल जो होता है उसको हम गेमेट बोलते हैं, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों को हम जो रिप्रोडक्टिव सेल है उसको हम गेमेट बोलते हैं। तो अगर हम बात करें मेल का जो है, जो फीमेल का गेमेट है वो एग या फिर ओवम बोलते हैं, और मेल के गेमेट को हम क्या बोलते हैं, स्पर्म बोलते हैं, ठीक है। मेल के गेमेट को क्या बोलते हैं, स्पर्म, फीमेल के गेमेट को एग। तो जब ये स्पर्म और एग आपस में क्या हो जाते हैं, फ्यूज़ होते हैं, तो नई सेल बनती है, उसको हम बोलते हैं जाइगोट, ठीक है। ये एग और कुछ इस तरीके से जो स्पर्म होता है, ठीक है, तो ये आपस में जब मिल जाते हैं, फ्यूज़ हो जाते हैं, तो जो बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, जाइगोट, ठीक है। तो जब ये जाइगोट बनता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है the process of fusion of sperm and ovum. जब स्पर्म ओवम, ओवम मीन्स भी क्या होता है, एग, ठीक है। स्पर्म और ओवम जब आपस में फर्टिल होते हैं, फ्यूज होते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। और उसके बाद जो सेल बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, जाइगोट, ठीक है। आगे यहाँ पे देखो कुछ दिया हुआ है एनिमल्स, जैसे कि फ्रॉग है, फिश है, बर्ड है, रेप्टाइल्स है, ह्यूमंस है, ठीक है। आपको इनको तो फ्रॉग के बारे में, फिश के बारे में, बर्ड पता है। रेप्टाइल्स में जो भी रेंगने वाले जीव जंतु होते हैं उनको बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, इनके अंदर जो मेल है उनके अंदर क्या होता है, स्पर्म होता है, फीमेल में क्या होता है, ओवम होता है। ये तो हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर दोनों ही मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों ही होते हैं, तो उसको बोलते हैं हेर्माफ्रोडिट्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हेर्माफ्रोडिट्स जो है इसका मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर दोनों ही पार्ट्स है, मेल और फीमेल। फॉर एग्जांपल अर्थवॉर्म और लीच, ये दोनों के अंदर क्या होता है, मेल और फीमेल पार्ट्स एक ही एनिमल में होता है, ठीक है। उनके मेल और फीमेल अलग-अलग नहीं होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम type of fertilization. Fertilization two type के होते हैं, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, बहुत जो एक्वेटिक एनिमल्स में जो पानी में रहते हैं, लाइक फिश हो गया, स्टार फिश हो गया, फ्रॉग हो गया, ये सब क्या है, ये सब एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं। इसमें क्या होता है, जो मेल और फीमेल गेमेट होते हैं ये क्या करते हैं, ये जो है वाटर में एग प्रोड्यूस, एग जो है रिलीज़ करते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से फ्यूज़न के चांसेस बहुत कम होते हैं। देखो पानी अगर फ्लो हो रहा और उसमें एग रिप्रोड्यूस करो तो पानी के स्ट्रीम में क्या होता है, वो बहता जाता है, ठीक है। इसीलिए क्या होता है, इनके बहुत सारे एग रिलीज़ होते हैं क्योंकि इनके फ्यूज़ होने के चांसेस क्या होते हैं, बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के फर्टिलाइजेशन को जिसमें मेल और फीमेल के जो गेमेट है वो बॉडी से बाहर फ्यूज़ होते हैं, ठीक है, आउटसाइड the body, body से बाहर फ्यूज़ होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। ये ज़्यादातर पानी में रहने वाले जीव जंतुओं में होता है। Next internal fertilization. Internal fertilization क्या होता है, फीमेल बॉडी के अंदर होता है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन आता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, फीमेल बॉडी के अंदर। फॉर एग्जांपल जैसे इंसेक्ट है, बर्ड है, रेप्टाइल्स है, मैमल्स है, ह्यूमन, कैट, डॉग, ठीक है। ये सब, इनमें सब में क्या होता है, इनमें सब में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। इसमें क्या होता है, मेल स्पर्म फीमेल की बॉडी में जाकर के एग से फ्यूज़ होता है, ठीक है। तो फिर क्या होता है, वो फर्टिलाइजेशन को हम इंटरनल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपको अगला टॉपिक पढ़ना है विविपोरस और ओविपोरस। विविपोरस का मतलब क्या होता है, ऐसे एनिमल जो यंग वंस को रिप्रोड्यूस करते हैं। यंग वंस मीन्स जैसे कि फॉर एग्जांपल कैट हो गया, कैट का बेबी कैट होगा, डॉग का डॉग होगा, cow cow, human human mean, मतलब जिनके जो बेबीज रिप्रोड्यूस करते हैं, एग नहीं, ठीक है, उनको हम विविपोरस बोलते हैं। और जो एनिमल जो हैं एग देते हैं, एग लेइंग, ठीक है। तो the animal which lay egg, जो एग रिप्रोड्यूस करते हैं, मतलब एग पहले होता है, जैसे हैन है उसका पहले एग आता है और उसके बाद उसमें से बेबी आता है, तो उनको ओविपेरस, ठीक है, ओविपेरस एनिमल बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखना ओ से, ओ से गोल गोल ओ, गोल गोल एग, और एग देने वाले एनिमल्स क्या होते हैं, ओविपेरस। तो दूसरे क्या हो गए, विविपेरस, ठीक है। तो एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख लो, hen, lizard, frog and fish etcetera. Next देखते हैं हम ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। सबसे पहले मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, फिर फीमेल। ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में मेन पार्ट्स है a parts of testis, two sperm duct and a penis. तो सबसे पहले हम टेस्टिस पढ़ते हैं। Testis, a pair of the testis are enclose the scrotal sac and the scrotum outside the body of the millions of sperm reproduce by the testis. देखो ये मेल, ठीक है, यहाँ पर ये टेस्टिस है, ये मिलियंस ऑफ जो है स्पर्म रिप्रोड्यूस करता है, किसके थ्रू, स्पर्म डक्ट के थ्रू, ठीक है। स्पर्म डक्ट के थ्रू बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्पर्म यहाँ से स्पर्म डक्ट के थ्रू जाते हैं और उसके बाद पेनिस के थ्रू क्या होते हैं, आउट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आगे देखो स्पर्म डक्ट क्या करता है, जो टेस्टिस से स्पर्म निकला हुआ है उसको क्या करता है, स्पर्म डक्ट के थ्रू पेनिस तक भेजता है। और पेनिस का काम क्या होता है, ये कॉमन दो काम होते हैं इसके, एक तो यूरिन भी पास करता है और दूसरा injecting sperm into the body of the female, female की बॉडी में जो है स्पर्म को भेजने का काम, ठीक है। तो अब हम यहाँ से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक ये भी आता है कि स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म, स्पर्म का स्ट्रक्चर क्या होता है। स्पर्म जो होता है बहुत छोटे साइज़ का होता है, ठीक है, और कंपैरिजन ओवम के अगर हम एग से कंपेयर करें तो स्पर्म बहुत छोटा होता है। ये सिंगल सेल होता है, इसके तीन पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो तीन पार्ट्स में एक न्यूक्लियस, मिडल पार्ट्स और लॉन्ग टेल होती है। और ये क्या होता है, स्पर्म आगे को मूव करता है, जो टेल होती है ना इसकी पूंछ होती है, इसको आगे को मूव करने में हेल्प करता है। देखो यहाँ पे डायग्राम ये रहा, ठीक है, ये हेड, मिडल पार्ट और ये टेल इसकी, ये क्या करती है, इसको आगे मूव करने में हेल्प करती है, ठीक है। अब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देख लेते हैं। इसमें मेनली कौन से पार्ट होते हैं, pair of ovary, oviduct, uterus and vagina, ठीक है। तो ये देखो डायग्राम में आप, यहाँ पर ओवरी है दोनों साइड जो एग रिलीज करती है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका ओविडक्ट, इसको हम फैलोपियन भी बोलते हैं, इस पूरे हिस्से को हम यूट्रस बोलते हैं, ये सर्विक्स होता है और यहाँ पर क्या होता है, वजाइना, ठीक है। मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का डायग्राम अच्छे से कर लेना, ये एग्जाम में आता है। तो सबसे पहले ओवरी का काम क्या होता है, एग रिलीज करना, ठीक है, वो एग रिलीज करती है, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर देखो single ovum produce one of ovary every month, ठीक है, हर महीने। ओविडक्ट का काम क्या होता है, ओविडक्ट को हम फैलोपियन ट्यूब भी कहते हैं। ये क्या करती है, ये ओवरी और यूट्रस को ज्वाइन करती है और यहाँ पर क्या होता है, carry the ovum from the ovary to uterus.
ओवरी से यूट्रस तक को एग को एग को ले जाने का काम करती है। कौन? ओविडक्ट, ठीक है। यूट्रस का काम क्या होता है, ये जब एग फर्टिल हो जाता है, मतलब ये एग जब है इसके पास स्पर्म आ जाता है और ये दोनों मिल करके क्या बना लेते हैं, जाइगोट बना लेते हैं, ठीक है। तो जब फर्टिल हो जाता है तो उसको डेवलप करने का काम किसका होता है, यूट्रस का होता है, ठीक है। यूट्रस में जो है जब फर्टिल एग जाइगोट होता है, फिर वो थोड़ा और डेवलप होता है तो एम्ब्रियो बनता है, फिर और डेवलप होता है तो वो क्या बनता है, फिटस बनता है, ठीक है। देखो अभी तो आपको इसके बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं है, नेक्स्ट जो है आप बड़ी क्लासेस में मतलब टेंथ स्टैंडर्ड में जाओगे तो ज़्यादा डिटेल पढ़ोगे। जब ये यहाँ पे ये मान लो जाइगोट बन जाता है, ठीक है, फिर उस जाइगोट से क्या बनता है आपका, उसके बाद बनता है एम्ब्रियो, मतलब थोड़ी थोड़ी सी बॉडी पार्ट्स जो है बेबी की बनने लग जाती है। फिटस का क्या मतलब होता है कि आप जो बेबी है एट नाइन मंथ कंप्लीट कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ ओवम। ओवम का स्ट्रक्चर क्या होता है। Ovum like a sperm is a single cell, single cell, single cell होता है स्पर्म की तरह। इस शेप इसकी क्या होती है, स्फेरिकल होती है। और ये लोकेटेड कहाँ होता है, न्यूक्लियस में लोकेटेड होता है। तो यहाँ देखो इसमें क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है। और ये क्या होता है, आप एक मतलब एनवलप में से एक तरीके से खोल जिसको कवर कहते हैं उससे कवर होता है, ठीक है। इस contain large quantity of the food, इसके अंदर बहुत सारी क्वांटिटी में फूड न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि एम्ब्रियो को, एम्ब्रियो में जो बेबी डेवलप हो रहा था, पहले एग फर्टिल हुआ था तो वो क्या बना था, जाइगोट, फिर एम्ब्रियो, ठीक है, फिर फिटस। तो ये एम्ब्रियो जब तक फिटस मीन्स जब पूरा बेबी डेवलप होने तक का जो टाइम है उस टाइम में बेबी को जो न्यूट्रिएंट्स है यहीं से मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया है it consisted large quantity of food provide the nutrients, जो कि किसके काम में आता है, एम्ब्रियो को डेवलप करने के काम में आता है मदर के अंदर, ठीक है। अब एम्ब्रियो का डेवलपमेंट जो है जब फर्टिल होता है एग तो वो कहाँ पर होता है, यूट्रस में, ठीक है, ये याद रखना। नेक्स्ट यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है difference between sexual and asexual reproduction. Sexual reproduction, daughter individual are produce from a single parents. जब डॉटर एक सिंगल पेरेंट्स से रिप्रोड्यूस होते हैं, एक ही पेरेंट्स होता है, उसे बोलते हैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जब दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं मेल फीमेल तो उसे बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सेक्स सेल जैसे कि मेल और फीमेल गेमेट नहीं होते हैं, इसमें दोनों गेमेट होते हैं मेल और फीमेल। फर्टिलाइजेशन इसमें ज़रूरी नहीं है, इसमें फर्टिलाइजेशन ज़रूरी है। जाइगोट नहीं बनता है, इसमें जाइगोट बनता है। यहाँ पर जो है new individual are identical each other on the other parents are called the clone. मतलब इसमें क्या होता है, अलग-अलग पेरेंट्स के जो है लेकर के नया इंडिविजुअल बनाया जाता है तो उसे क्लोन कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो कैरेक्टरिस्टिक होता है, मतलब ये सेम अपने पेरेंट्स की तरह होता है ऑलमोस्ट, ठीक है, अगर हम अलग-अलग क्लोन ना लें तो, अलग-अलग सेल ना लें तो। और ये क्या होते हैं, इसमें दो मेल और फीमेल होते हैं, तो जो इनका ऑफ स्प्रिंग होता है ना, उनके अंदर दोनों के ही कैरेक्टर्स आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे new structure called placenta, placenta grow the place where the developing of the embryo. Embryo जब डेवलप होता है, एम्ब्रियो मीन्स ये हो गया एम्ब्रियो, मान लो जो एक बेबी है वो डेवलप होना शुरू हो रहा है, ठीक है। तो इसके साथ में एक जो है एक पाइप सी ऐसी जुड़ी होती है, ठीक है, और वो पाइप क्या होती है, एक डिस्क से मदर के बॉडी के जो मदर की बॉडी में होता है वहाँ पर पेट के साथ वो जुड़ा होता है, ठीक है। तो ये जो हिस्सा है ना, ये प्लेसेंटा बोलते हैं इसको, ठीक है, जहाँ से बेबी को क्या बोल रहा है, मदर की बॉडी से न्यूट्रिएंट्स मिल रहा है। समझ आ रही है ना मेरी बात? यहाँ पे पिक्चर नहीं दी हुई है तो मैं आपको वैसे ही समझाने की कोशिश कर रही हूँ पिक्चर से। तो यहाँ पर क्या होता है, प्लेसेंटा डेवलप करता है किसको, एम्ब्रियो को यूट्रस वॉल के साथ फ्लेक्स करने में, ठीक है, एट वीक तक। यहाँ पर देखो दिया हुआ है एम्ब्रियो जो है उसको फिक्स करके रखता है यूट्रस वॉल तक एट वीक तक, आठ हफ्तों तक, ठीक है। उसके बाद ऑर्गन बनने जब शुरू हो जाते हैं, हेड, लेग, ठीक है, सारे कुछ आईज, ईयर एक्सेट्रा, तो एम्ब्रियो जो है बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो जब स्टेज बड़ी आ जाती है, मतलब उसके पूरे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसके बॉडी पार्ट्स को, तो उसको हम फीटस बोलते हैं, ठीक है। और जब सिक्सटीन वीक हो जाते हैं, मदर फीलिंग करने लग जाते हैं बेबी के किक को, मतलब जब वो हाथ पैर चलाने जाते हैं मदर को फील होने लग जाता है कि ब, ब, जो बेबी है वो मूव कर रहा है बॉडी के अंदर और किक कर रहा है, ठीक है। उसके बाद थर्टी सिक्स वीक के बाद जब वो डेवलप हो जाता है तो वो बेबी जो है जन्म लेने को तैयार हो जाता है और उसका वेट उस टाइम लगभग थ्री के जी होता है, ठीक है। You learn how to the develop baby take place the human body. आपने समझ लिया कि मतलब ह्यूमन बॉडी में किस तरीके से बेबी डेवलप होता है। अब आगे स्टडी करते हैं हम बटरफ्लाई के बारे में, ठीक है। तो वो कैसे होता है, उस प्रोसेस, उनकी प्रोसेस को हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, देखो जो आ, मतलब इनकी जो डेवलपमेंट है, फर्टिलाइज एग जो है वो धीरे धीरे बाहर बड़ा होता है, डेवलप होता है, फिर वो बेबी बनता है। मतलब एक तरीके से देखो मेटामॉर्फोसिस किसे कहते हैं कि जब इन साइज़ उनकी इंक्रीज होने लग जाती है, एग है, एग से उनका बेबी आता है, फिर उसकी साइज़ इंक्रीज होने लग जाती है, तो ये सारी जो प्रोसेस होती है ना, उस प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। इसमें फ्रॉग और सिल्क वॉर्म, बटरफ्लाई, ये सारे मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस इनके अंदर होती है। देखो तो डायग्राम से समझो तो आप समझोगे। तो पहले ये बटरफ्लाई की समझ लेते हैं। इसमें सबसे पहले क्या होता है, इसमें सबसे पहले एग है, ठीक है, एग से फिर क्या बन जाता है ये लार्वा, फिर क्या बन जाएगा प्यूपा, फिर क्या बन जाएगी बटरफ्लाई एडल्ट। तो ये सारी जो प्रोसेस पूरी लाइफ साइकिल है ना, इसको मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। सेम ऐसे ही हम फ्रॉग की देखते हैं। फ्रॉग में भी सबसे पहले क्या होता है, ये एग है, एग से टेडपोल बनते हैं, फिर टेडपोल थोड़े से बड़े हो जाते हैं, उनके लेग वगैरह दिखाई देने लग जाते हैं, फिर वो टेडपोल के फोर लेग्स हो जाते हैं, ठीक है, पहले टू थे फिर फोर हो जाते हैं, और उसका फिर एडल्ट फ्रॉग बन जाता है। तो ये जो लाइफ साइकिल इनकी थी ना पूरे, कहाँ से एग से एडल्ट फ्रॉग बनने की, उसे हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। ओके, क्लियर बात। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे एक स्टोरी दे रखी है क्लोनिंग की। डॉली एक शीप है, शीप मतलब आपकी जो है जिसको हम बोलते हैं भेड़ हिंदी में, ठीक है। वो क्या था ये पूरी स्टोरी मैं आपको बता देती हूँ। वैसे ही दो शीप के, मान लो ये दो शीप हैं, इनके दोनों से एक एक सेल को लिया और वो सेल को आपस में क्या कर दिया, फ्यूज़ कर दिया, ठीक है। यहाँ से सेल लिया, यहाँ से सेल लिया, उनको फ्यूज़ कर दिया। फ्यूज़ करने के बाद जब ये सेल जो है फर्टिल हो गया और उसके बाद थोड़ा सा डेवलप होने लगा, एम्ब्रियो बनना शुरू हुआ है, तो इस सेल को उठा के थर्ड शीप के अंदर बॉडी में और यूट्रस में रख दिया, क्योंकि बेबी यूट्रस में डेवलप होता है। तो इन दोनों के दो अलग-अलग तरीके के शीप के सेल लिए, दोनों को फ्यूज़ किया, उसके बाद थर्ड शीप के जो है बॉडी में उसको रख दिया, ठीक है। अब वो उसी थर्ड शीप की बॉडी में पूरी डेवलप हुआ। डेवलप होने के बाद नॉर्मल बेबी की तरह हुआ, जिसको उन्होंने साइंटिस्ट ने क्या नाम दे दिया, डॉली शीप, ठीक है। वो डॉली जो है 1996 में उसका जो है जन्म हुआ था और छः साढ़े छः साल तक वो बहुत हेल्दी थी और उसके बाद 2003 में जो है उसकी डेथ हो गई थी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। I hope बच्चों वीडियो हेल्पफुल हुई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर करो, ठीक है। और वीडियो देख लेते हो, लाइक नहीं करते हो, लाइक किया करो, तभी तो मैं जल्दी जल्दी वीडियो लाऊंगी, है ना। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.